नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना के आकलन के बाद ही श्रद्धालुओं के लिए खुलेगा बैद्यनाथ मंदिर। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि बाबा बैद्यनाथ के आशीर्वाद से कोरोना को नियंत्रण करने में हम कामयाब हो रहे हैं, लेकिन खतरा अभी टला नहीं है। ऐसे में आम श्रद्धालुओं के लिए मंदिर को खोलने को लेकर सरकार कोरोना से संबंधित सभी बातों का आकलन करने के बाद ही निर्णय लेगी। ये बातें मुख्यमंत्री ने गुरुवार को उनसे मिलने प्रोजेक्ट भवन पहुंचे पंडा धर्म रक्षणी सभा देवघर के प्रतिनिधियों से कही। प्रतिनिधियों ने मुख्यमंत्री से बाबा बैद्यनाथ मंदिर को आम श्रद्धालुओं के दर्शन के लिए खोलने का आग्रह किया। उन्होंने कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए सामाजिक दूरी और कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का पूरा पालन करते हुए सीमित संख्या में श्रद्धालुओं को मंदिर में पूजा अर्चना और जल अर्पण करने की अनुमति देने की दिशा में विचार करने का आग्रह किया था। मैट्रिक इंटर प्रैक्टिकल परीक्षा तिथि। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के वैसे छात्र छात्रा जिनका प्रैक्टिकल नहीं हो सका है, उनके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग आपदा प्रबंधन विभाग से अनुमति लेगा। शिक्षा विभाग ने इसके लिए आपदा प्रबंधन विभाग को प्रस्ताव भेजा है। आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से अनुमति मिलने के बाद झारखंड एकेडमिक काउंसिल को इसकी सूचना दी जाएगी। इसके बाद जैक की ओर से प्रैक्टिकल का शेड्यूल जारी किया जाएगा। बता दें, मैट्रिक और इंटर परीक्षा 2021 के रिजल्ट तैयार करने के लिए बनाई गई नियमावली को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गुरुवार को मंजूरी दे दी है। वैक्सीन ले चुके भक्तों को बाबा मंदिर में प्रवेश की अनुमति की मांग। मुख्यमंत्री से मिलकर पंडा धर्मरक्षिणी सभा ने बाबा बैद्यनाथ मंदिर आम श्रद्धालुओं के लिए खोले जाने को लेकर एक प्रस्ताव दिया, जिसमें पुरोहितों ने कहा कि वैक्सीन ले चुके भक्तों को बाबा मंदिर में प्रवेश की अनुमति देते हुए मंदिर आम श्रद्धालुओं के लिए खोला जाए। वहीं श्रावणी मेला में मंदिर को खोलने के लिए सभा की ओर से वैक्सीन लिए भक्त ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एवं सीमित संख्या में पूजा कराने का प्रस्ताव दिया। इसमें एक साथ नौ हजार श्रद्धालुओं को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए जलार्पण करने की भी बात कही। बस का नहीं बढ़ेगा भाड़ा, नई गाइडलाइन जारी। झारखंड में कोरोना वायरस संक्रमण की रफ्तार कम होने के बाद अब राज्य की हेमंत सरकार ने स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह में शर्तों के साथ कई छूट दी है। इसके तहत 1 जुलाई 2021 से राज्य में इंटर डिस्ट्रिक्ट बसों का परिचालन शुरू हो गया है। इस दौरान राज्य के परिवहन विभाग ने बसों के चलाने, यात्रियों को बैठाने, भाड़ा नहीं बढ़ाने समेत अन्य बातों का जिक्र करते हुए शर्तों के साथ बस चलाने संबंधी गाइडलाइन जारी की है। परिवहन आयुक्त किरण कुमार पासी के हस्ताक्षर से जारी दिशा निर्देश में बताया गया है कि कोरोना संक्रमण अभी खत्म नहीं हुआ है, इस कारण सभी को सतर्क रहना जरूरी है।
पर्यटकों के लिए 2 जुलाई से खुल रहा रांची का जू। झारखंड के रांची जिले के ओरमांझी प्रखंड के चकला स्थित भगवान बिरसा जैविक उद्यान शुक्रवार 2 जुलाई से पर्यटकों के लिए खोला जाएगा। बता दें, कोरोना काल में करीब तीन माह के अंतराल के बाद भगवान बिरसा जैविक उद्यान पर्यटकों के दर्शनार्थ खोला जा रहा है। सुबह नौ बजे से शाम पाँच बजे तक पर्यटक यहां आनंद ले सकेंगे। टिकट दर में कोई वृद्धि नहीं की गई है। ऑनलाइन व मैनुअल टिकट की सुविधा उपलब्ध है। शालिनी अस्पताल को जैन परिवार ने भेंट की एम्बुलेंस। रांची के शालिनी अस्पताल रुक्का में गुरुवार को एक समारोह का आयोजन किया गया। इस दौरान शालिनी अस्पताल को सोनू जैन व शरद जैन के परिवार द्वारा पैराडाइज संस्था के माध्यम से 20 लाख रुपए मूल्य की एम्बुलेंस उपलब्ध कराई गई। मौके पर खिजरी से कांग्रेस विधायक राजेश कच्छप द्वारा एम्बुलेंस का उद्घाटन किया गया। उन्होंने शालिनी अस्पताल द्वारा क्षेत्र में स्वास्थ्य संबंधी किए जा रहे कार्यों की सराहना भी की। झारखंड में मोबाइल वैन से जल्द शुरू होगा कोरोना टेस्ट। झारखंड में मोबाइल वैन से कोरोना की जांच शीघ्र शुरू होगी। स्वास्थ्य विभाग ने मोबाइल वैन के जरिए जांच सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया है। बता दें, चार मोबाइल वैन रांची पहुंच चुकी है। राजधानी रांची में एक सप्ताह के अंदर इसका उपयोग होने लगेगा। आदेश में बताया गया है कि सरकार का जेआईटीएम संस्था के साथ एमओयू हुआ है। संस्था की चार मोबाइल टेस्टिंग वैन रांची पहुंच चुकी है। राजधानी रांची में एक सप्ताह के अंदर इसका उपयोग होने लगेगा। वहीं प्रत्येक जिला में एक नोडल पदाधिकारी बनाकर स्थान चिन्हित करने को कहा गया है। गढ़वा जिले में काला धान की खेती। गढ़वा जिले में इस बार स्वाद के साथ साथ सेहत के गुणों की खान कहे जाने वाले काला धान की खेती हो रही है। बता दें, श्री बंशीधर नगर प्रखंड के पाल्हे कला गांव निवासी सेवानिवृत्त प्रधानाध्यापक एवं प्रगतिशील किसान हृदयनाथ चौबे इस बार एक एकड़ में काला धान की खेती कर रहे हैं। उनके धान का बिचड़ा रोपाई के लिए लगभग तैयार है। बता दें, धान की रोपाई के लिए जोर शोर से खेत की तैयारी चल रही है। हृदयनाथ चौबे पिछले एक वर्ष से लगभग छः एकड़ में जैविक खेती कर रहे हैं। अभिभावक संघ का सात दिनों तक विरोध प्रदर्शन। पिछले एक वर्ष में स्कूलों ने अपने फीस में काफ़ी वृद्धि की है। बता दें, निजी स्कूलों में फीस की वृद्धि पर पिछले सप्ताह रांची उपायुक्त ने लगाम कसते हुए एक कमेटी का गठन इसकी जांच के आदेश दिए थे, मगर फिर दो दिनों के बाद निजी स्कूलों के विरोध के बाद इस फैसले को वापस ले लिया। इसके बाद से झारखंड अभिभावक संघ ने निराश जताते हुए पूरे राज्य के निजी स्कूलों के खिलाफ अभियान छेड़ दिया है। इसके तहत सात जुलाई तक विरोध प्रदर्शन शुरू किया है। विरोध प्रदर्शन के पहले दिन संघ के सदस्य उपायुक्त कार्यालय के बाहर मौन प्रदर्शन करेंगे। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 914 है। वहीं भारत में तैंतालीस हज़ार एक सौ उनहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या पाँच लाख पाँच हज़ार छः सौ तेईस है।
रांची में बाइक दस्ता करेगी बंद घरों की निगरानी। रांची पुलिस ने चोरों पर नकेल कसने के लिए बाइक दस्ता की जिम्मेवारी सौंपी है। बता दें, बाइक दस्ता मोहल्लों और पौष कॉलोनियों में निगरानी करेगी ताकि बंद घरों को चोर निशाना नहीं बना पाए। घरों में ताला बंद कर शहर से बाहर जाने की स्थिति में बंद पड़े घरों को ये बाइक दस्ता निगरानी करेंगी। एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने चोरी की घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए शहर के सभी थाना क्षेत्रों में 24 घंटे बाइक दस्ते को गश्त पर लगाया है। झारखंड सरकार बेचेगी काले गेहूं का आटा। झारखंड सरकार सेहत के लिए फायदेमंद माने जाने वाले काले गेहूं का आटा और ब्राउन राइस बेचेगी। बता दें, झारखंड राज्य आजीविका संवर्धन मिशन के तहत इसका संचालन किया जाएगा। इसके अलावा अरहर दाल का Palash brand, Palash washing powder और पलाश हैंड वॉश को भी लॉन्च किया गया। सखी मंडल की दीदियों द्वारा उत्पादित काले गेहूं का आटा प्रतिरोधी क्षमता बढ़ाने में कारगर होता है। मोबाइल नेटवर्क के कारण सीसीटीएनएस का काम हो रहा प्रभावित। झारखंड में मोबाइल नेटवर्क के कारण थानों को crime and criminal tracking network and system का काम प्रभावित हो रहा है। राज्य के कई दुरुस्त इलाकों में मोबाइल नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर कंपनियों का नेटवर्क काम नहीं करता। ऐसे में राज्य पुलिस मुख्यालय ने फैसला लिया है कि प्रत्येक थाना को दो या तीन अलग अलग नेटवर्क से जोड़ा जाएगा। गौरतलब है कि राज्य के 450 से अधिक थानों को सीसीटीएनएस से जोड़ा जाना है। झारखंड में भी होगी जीनोम सीक्वेंसिंग। झारखंड में जल्द ही जीनोम सीक्वेंसिंग हो पाएगी। इसके लिए पहले चरण में दो मशीनें आएंगी जो रांची और जमशेदपुर के मेडिकल कॉलेज में स्थापित होगी। इसके लिए मेडिकल कॉलेजों से प्रस्ताव मांगा गया है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि तीसरी लहर से पहले जीनोम सीक्वेंसिंग की मशीन लाकर झारखंड में इसे शुरू कर देना है। इससे छः घंटे में ही कोरोना वायरस के वेरिएंट का पता चल पाएगा और इसके विस्तार को रोकने में कामयाबी मिलेगी। झारखंड में 112 प्रखंडों में नए बीडीओ का स्थानांतरण। झारखंड में 112 प्रखंडों में नए प्रखंड विकास पदाधिकारी पदस्थापित किए गए हैं। बता दें, ग्रामीण विकास विभाग ने इसकी अधिसूचना गुरुवार को जारी कर दी। इन्हें तत्काल प्रभाव से योगदान देने के लिए कहा गया है। घर घर जाकर लोगों की आवश्यकता जानेगी कांग्रेस। कांग्रेस के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष सह मीडिया प्रभारी राजेश ठाकुर ने कहा कि अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव के निर्देशानुसार अगले तीस दिनों तक चलने वाले देशव्यापी कार्यक्रम आउटरीच अभियान पूरे प्रदेश के 260 प्रखंडों में चलाया जाएगा। इसका उद्देश्य विशेष रूप से उन लोगों को राहत प्रदान करना है जिन्होंने कोविड महामारी के दौरान आवश्यक सेवाओं को चालू रखा है, लेकिन उन्हें अग्रिम पंक्तियों के कार्यकर्ता के रूप में मान्यता प्राप्त नहीं है और जो महामारी से सबसे बुरी तरह प्रभावित हैं। धन्यवाद।